नमस्कार, NMF News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर। राजनीति में हर एक राजनेता राजनीति को साध ले ऐसा जरूरी नहीं। राजनीति में लाखों नेता आते हैं, हजारों बड़े नाम बनते हैं, सैकड़ों उनसे भी बड़े नाम बनते हैं और कुछ नाम ऐसे होते हैं जो नाम छा जाते हैं या फिर जो कामयाबी की नई बुलंदियों पर पहुंच जाते हैं। वैसे ही bjp में कुछ नेता हैं जिनका नाम शायद बताने की जरूरत नहीं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो तीसरी बार शपथ ले चुके हैं, गृह मंत्री अमित शाह, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath, कुछ नेता ऐसे हैं जो राजनीति को साधने की जो कला है, जो क्रिया है, उसे जानते हैं। लेकिन आजकल जब bjp 240 पर सिमट गई, 400 पार का नारा देकर, 370 पार का नारा देकर जब 240 पर वो सिमट गई तो अब हार की समीक्षाएं होने लगी। हार की समीक्षाएं होने लगी तो उत्तर प्रदेश सबसे पहले निकलकर सामने आया, जहां के मुख्यमंत्री हैं yogi adityanath, जिनके बारे में ऐसा कहा जाता है कि वो आने वाले वक्त में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उत्तराधिकारी भी हो सकते हैं, मतलब देश के प्रधानमंत्री अगले वो हो सकते हैं। लेकिन यहां एक पेच फंसता है और पेच फंसता है कि yogi adityanath से पहले तो अमित शाह का नाम है। अगर प्रधानमंत्री मोदी का उत्तराधिकारी कोई होगा तो पहले अमित शाह होंगे, उसके बाद yogi adityanath का नाम आएगा। और यही समीक्षा के चक्कर में हार का ठीकरा फोड़ने की कवायद शुरू हो गई कि हार का ठीकरा किसके सर फोड़ा जाए, वो मोदी के सर फोड़ा जाए जो मोदी की गारंटी की बात करते थे, वो yogi adityanath के सर फोड़ा जाए जिनकी कानून व्यवस्था उत्तर प्रदेश में सबसे बेहतर है और सब इनकी कॉपी भी करते हैं। लेकिन इस बीच निकलकर खबर दिल्ली से यह आई कि केशव प्रसाद मौर्य जो डिप्टी सीएम हैं उत्तर प्रदेश के, उन्हें दिल्ली बुलाया गया। जब शपथ ग्रहण समारोह हुआ था 9 जून को, उसके बाद भी तकरीबन 5 दिन केशव प्रसाद मौर्य दिल्ली में रहे, बड़े नेताओं से मुलाकात की, हार की समीक्षाओं पर चर्चा की और एक बार फिर केशव प्रसाद मौर्य को दिल्ली बुला लिया गया है। तो सवाल उठने लगे, क्या yogi adityanath को सीमित करने की तैयारी चल रही है? क्या उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्य को अब 3 हिस्सों में बांटने की तैयारी चल रही है? क्योंकि साल 2000 की अगर बात करें तो उस वक्त भी उत्तराखंड को अलग कर दिया गया था, तब किसी ने कोई आपत्ति नहीं जताई थी। लेकिन अब अगर उत्तर प्रदेश को 3 राज्यों में बांटते हैं तो सबसे पहले विरोध akhileshyadav का आ जाएगा, क्योंकि अगर yogi adityanath को सीमित किया जाता है तो साथ ही साथ सीमित हो जाएंगे akhileshyadav भी। तो क्या दिल्ली में खिचड़ी पक रही है, उसकी बात करेंगे आज। और उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश का आंकड़ा क्या कुछ कहता है, क्यों उत्तर प्रदेश से इस बार वोट नहीं मिले? जिस bjp को 50% वोट 2019 में मिले थे, उस bjp को 41% वोट क्यों मिले? 9% वोटों का जो गिरावट है 9% वोटों की, वो आखिर क्यों हुई? और वो वोट congress और समाजवादी पार्टी को जो है ट्रांसफर हो गया। सबसे पहले लाभार्थी वर्ग की बात करते हैं। सबसे पहले प्रधानमंत्री मोदी अक्सर अपने भाषणों में मंचों से लाभार्थी वर्ग का जिक्र करते हैं। तो यूपी में अगर लाभार्थी वर्ग की मैं चर्चा करूं, फुल फ्रेम दिखाइएगा, लाभार्थी वर्ग की अगर मैं चर्चा करूं तो 15 करोड़ लोगों को उत्तर प्रदेश में फ्री राशन मिलता है। दो दशमलव एक जीरो एक शून्य करोड़ लोगों को किसान सम्मान निधि मिलती है और डेढ़ करोड़ लोगों को उज्ज्वला योजना के तहत सिलेंडर मिलता है। वहीं पंद्रह दशमलव सात तीन लाख लोगों को सरकारी आवास उत्तर प्रदेश में प्रस्तावित किया गया। हालांकि सभी लोगों को यह नहीं मिला है, लेकिन जो अभी लगभग 25 फीसदी लोगों को ये आवास मिल चुके हैं, लेकिन अभी सभी को नहीं मिला, लेकिन प्रस्तावित तो है, वो सबको मिल जाएंगे। तो इतना बड़ा लाभार्थी वर्ग होने के बावजूद भी 40 लाख परिवार उत्तर प्रदेश में फ्री राशन 40 लाख परिवारों को मिलता है, जिसमें 15 करोड़ लोग आते हैं। उसके बावजूद भी ये इतना बड़ा लाभार्थी वर्ग होने का के बाद आखिरकार क्यों उत्तर प्रदेश से bjp को वोट नहीं मिला, उसका एक बहुत बड़ा कारण है। बहुत बड़ा कारण क्या है? क्या आपसी टकराव हुआ है, क्या आपसी फटाव हुआ है? और क्या अगर विधानसभा की मैं बात करूं 2022 की, 2022 की विधानसभा चुनाव में bjp को इकतालीस दशमलव दो नौ फीसदी वोट मिले थे और इस बार के लोकसभा चुनाव में 2024 में इकतालीस दशमलव तीन सात फीसदी वोट मिले हैं, तो मतलब पॉइंट जीरो सिक्स परसेंट की वृद्धि हुई है। लेकिन बावजूद इसके भी जिस bjp ने बासठ सीटें जीती थी वो bjp तैंतीस सीटों पर सिमट गई। समाजवादी पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी सैंतीस सीटों के साथ, और congress पार्टी को भी रिवाइवल मिला, जिस पार्टी के पास एकमात्र सांसद था सोनिया गांधी के रूप में 2019 में, उस पार्टी के छह जो है सांसद अब जो है छह सांसद अब उस पार्टी के हैं। लेकिन लोकसभा चुनाव तो गुजर गया। लोकसभा चुनाव के बाद सबसे बड़ी बात आती है 2027 की। 2027 में यूपी में विधानसभा चुनाव होने हैं, तो क्या 2027 के चुनाव में bjp एक बार फिर से तीसरी बार उत्तर प्रदेश में रिपीट कर पाएगी, या फिर akhileshyadav और Rahul Gandhi की जो जोड़ी है वो एक बार फिर से लोकसभा की तरह विधानसभा चुनाव में भी कमाल कर कर दिखाएगी? अगर मैं बात करूं इस लोकसभा चुनाव के लिहाज से एक सौ पचासी सीटें ऐसी हैं जिन पर बढ़त रही है समाजवादी पार्टी की, तीस सीटें ऐसी हैं जिन पर, विधानसभा की बात कर रहा हूं, तीस विधानसभा सीटें ऐसी हैं जिन पर बढ़त रही है congress पार्टी की। तो अगर इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो यह आंकड़ा बैठता है दो सौ पंद्रह का। चार सौ तीन लोकसभा की सीटें हैं, चार सौ पंद्रह लोकसभा, माफ कीजिएगा, विधानसभा की सीटें उत्तर प्रदेश में हैं। तो जो बाकी बचता है वो bjp का है, वो लगभग जो है एक सौ पचासी, एक सौ अठासी, एक सौ नब्बे सीटों के आसपास का आंकड़ा बचता है, वो एनडीए का बचता है। मतलब उसमें bjp भी है, निषाद भी है, राजभर भी है, रालोद भी है और अपना दल की जो है सुप्रिया जी भी हैं। तो सभी अगर यही आंकड़ा दो, अगर मौजूदा वक्त में आज चुनाव करवा दिए जाएं तो उत्तर प्रदेश से bjp हार सकती है। दो हज़ार सत्ताईस की क्या तस्वीर रहेगी और उस तस्वीर को बदलने के लिए ही अब समीक्षाएं चल रही हैं। केशव प्रसाद मौर्य को दिल्ली बुला लिया गया है और तीन राज्यों में उत्तर प्रदेश को बांटने की कोशिश चल रही है। यह समझिए, अगर दो हज़ार 2017 में yogi adityanath मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के बने, उसके बाद 2022 में बने, और अगर 2027 में भी वो मुख्यमंत्री बन जाते हैं तो देश के सबसे बड़े सूबे के मुख्यमंत्री, और जिसके बारे में कहा जाता है कि दिल्ली का रास्ता यहीं से होकर गुजरता है, तो उसके बाद जब तीसरी बार वो मुख्यमंत्री अगर बन जाते हैं तो फिर उन्हें मोदी की जगह क्यों नहीं देखा जाएगा? क्या मोदी के उत्तराधिकारी के तौर पर उन्हें क्यों नहीं देखा जाएगा? यहां टकराव बनता है अमित शाह के साथ। अक्सर कहा भी जाता है ऐसा कि प्रधानमंत्री मोदी तो नहीं, लेकिन yogi adityanath और अमित शाह के बीच अक्सर नीतियों को लेकर, बातों को लेकर, टिकट बंटवारे को लेकर, तमाम चीजों को लेकर विवाद रहता है। तो इस बार जो हार की समीक्षाएं चल रही हैं उसमें ऐसा निकलकर सामने आया है कि जो अपर कास्ट है, जिसे bjp का कोर वोटर माना जाता था, वो उसका भी 2% वोट जो है वो congress की तरफ छिटक गया। और जो ओबीसी है, ओबीसी का भी 5% वोट छिटक गया congress के पास, ओबीसी में भी अपर ओबीसी का। और अगर बात करें इसमें से 2% ओबीसी का वोट जो है वो congress के, bjp का किसका है, congress के पास। वहीं अगर लोअर ओबीसी की बात करें तो 3% congress के पक्ष में वोट गया है। और दलितों की अगर मैं बात करूं तो दलितों में भी 3% का नुकसान bjp को हुआ है। तो जो 9% का नुकसान bjp को हुआ है वो यही है, कुछ ओबीसी खिसका है, कुछ अपर, आ, मतलब कुछ अपर कास्ट भी खिसका है, जिस अपर कास्ट को कहा जाता था कि ये bjp का कोर वोटर है। लेकिन जब वोट खिसका है तो अब 2027 में, क्योंकि इतना बड़ा राज्य है, इतना बड़ा सूबा है, bjp 2027 को, 2027 में उत्तर प्रदेश को नहीं खो सकती। शायद यही जो है कोशिश है, इसीलिए उत्तर प्रदेश को तीन राज्यों में बांटने की अब कोशिश की जा रही है। इस, उससे अगर आपको बताऊं, तीन राज्यों में अगर बांट दिया जाता है तो उससे एक तो akhileshyadav को आप सीमित कर पाएंगे, क्योंकि akhileshyadav ने इस बार पूर्वांचल में भी सीट जीती, पश्चिम में भी सीट जीती, अवध के क्षेत्र में भी सीट जीती, तमाम जगह पूरे उत्तर प्रदेश में इस बार akhileshyadav का दबदबा देखने को मिला। तभी जाकर akhileshyadav 37 सीटों तक पहुंचे। अपना दल के पास 2 सीटें थी, वो एक पर सिमट गई। निषाद पार्टी पूरी तरीके से हार गई, एक सीट पर चुनाव लड़ी, एक की एक हार गई। आरएलडी, आरएलडी 2 सीटों पर चुनाव लड़ी और वो 2 के 2 सीटें जीतने में कामयाब रही, लेकिन bjp का प्रदर्शन बहुत ज्यादा खराब रहा। अब इसकी हार की समीक्षाओं में कारण आया कि अधिकारी बात नहीं मानते हैं, वोटर लिस्ट में से जो है वोटरों का नाम काट दिया गया। तो ये सब कहने की बातें हैं, क्योंकि वही अधिकारी चुनाव से पहले भी थे। अगर वो अधिकारी बात नहीं मान रहे थे, वो कार्यकर्ताओं के काम नहीं कर रहे थे, तो उससे पहले भी नड्डा साहब से या फिर जो उत्तर प्रदेश संगठन के bjp के अध्यक्ष हैं भूपेंद्र चौधरी, उनसे उस बात को शेयर किया जा सकता था, शिकायत की जा सकती थी। लेकिन पांच दिन पहले केशव प्रसाद मौर्य का रहना दिल्ली में और एक बार फिर से केशव प्रसाद मौर्य को दिल्ली बुलाना, यह दिखाता है कि दिल्ली में कुछ ना कुछ तो बहुत बड़ा प्लान चल रहा है और कुछ ना कुछ खिचड़ी जरूर पकाई जा रही है। अब अगर तीन राज्यों में बांट दिया जाता है उत्तर प्रदेश को तो क्या हिस्सा वो रखा जाएगा, वो देखने वाली बात होगी। क्योंकि अगर तीन राज्यों में बांटा, हालांकि इससे पहले मायावती भी 2007 में मनमोहन सिंह की सरकार में उत्तर प्रदेश को पांच राज्यों में बांटने की सिफारिश कर चुकी थी, लेकिन मनमोहन सरकार ने यह बात नहीं मानी और वो मामला ठंडे बस्ते में चला गया। और अब एक बार फिर से bjp खुद से यह पहल कर सकती है और तीन राज्यों में उत्तर प्रदेश को बांट सकती है। एक राज्य में के मुख्यमंत्री अखिलेश वो yogi adityanath बने रह सकते हैं और इस बात का आरएसएस भी विरोध नहीं करेगी, क्योंकि आरएसएस को भी साधना इस वक्त bjp के लिए बहुत जरूरी है। आरएसएस से की तरफ से जिस तरीके से अहंकार जैसे शब्द निकलकर सामने आ रहे हैं, राम की बात नहीं मानी और 240 सीटों पर सिमट गए, तो इस तरह के जो तमाम बयानबाजी हैं उन्हें देखते हुए ऐसा कहा जा सकता है कि आरएसएस को भी जो है साधना इस वक्त बहुत जरूरी है। yogi adityanath अगर एक सूबे के मुख्यमंत्री बने रहते हैं तो yogi adityanath की यहां ताकत कम हो जाएगी। समझिए, 80 लोकसभा सीटों वाले राज्य के अगर एक मुख्यमंत्री हैं yogi adityanath तो उनकी ताकत ज्यादा है, लेकिन अगर तीन राज्यों में बांट देते हैं, 25-25 लोकसभा सीटों के अगर राज्य बना दिए जाते हैं तो yogi adityanath की ताकत को कम किया जा सकता है और वो उन राज्यों के बराबर आकर खड़े हो जाएंगे जिन राज्यों में कम सीटें हैं, बल्कि मध्य प्रदेश जैसे राज्य या फिर बंगाल जैसे, बिहार जैसे राज्यों से भी छोटा प्रदेश, छोटे छोटे प्रदेश हो जाएंगे और yogi adityanath वहां कमजोर पड़ जाएंगे, जिससे कि हो सकता है अमित शाह के लिए रास्ता क्लियर हो जाए आने वाले वक्त में। दो हज़ार उनतीस का चुनाव जिस तरीके से कहा तो गया है मोदी के, प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में लड़ा जाएगा, लेकिन हो सकता है फिर वहां उत्तराधिकारी की जब बात करते हैं तो उत्तराधिकारी के नाम पर फिर विचार किया जाए और फिर आरएसएस की भी बात वहां ना चले, क्योंकि आप एक बहुत छोटे से राज्य के मुख्यमंत्री हैं। akhileshyadav भी फिर बहुत ज्यादा प्रभाव नहीं डाल पाएंगे। akhileshyadav जहां मजबूत हैं, अगर उस राज्य को एक अलग जोन में बांट दिया जाता है तो वो वहीं तक सीमित हो जाएंगे। तो दिल्ली में केशव प्रसाद मौर्य का जाना और yogi adityanath का जाना, यहां एक बात और गौर करिएगा, जब चुनाव के बाद yogi adityanath धड़ाधड़ मीटिंगें ले रहे थे, अधिकारियों की मीटिंग ले रहे थे, मंत्रियों की मीटिंग ले रहे थे, तब ब्रजेश पाठक और केशव प्रसाद मौर्य भी मीटिंगों में नहीं पहुंचे थे। हालांकि बाद में जो मीटिंग हुई उसमें ब्रजेश पाठक पहुंचे, लेकिन डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य नहीं पहुंचे। कोई बहुत ज्यादा बयान भी मीडिया में केशव प्रसाद मौर्य का नहीं आया, लेकिन एक बार फिर से दिल्ली बुलाया गया है केशव प्रसाद मौर्य को। तो दिल्ली आलाकमान के साथ क्या बात चल रही है वो तो आने वाला वक्त बताएगा, और यह भी आने वाला वक्त बताएगा कि क्या तीन राज्यों में उत्तर प्रदेश को बांट दिया जाएगा और yogi adityanath को सीमित करने के लिए ये सारा जो है, ये सारा खेल रचा जा रहा है, सारी खिचड़ी बुनी जा रही, सारी खिचड़ी पकाई जा रही है। तो क्या कुछ है इस खबर पर आपकी पूरी राय कमेंट कर हमें जरूर बताएं। नमस्कार।